Hello friends, IAS Hindi YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। देखिए 66 BPSC prelim जैसे 27 दिसंबर को है, मैक्सिमम लोग ईमेल कर रहे हैं सेंटर चेंज करने के लिए और एग्ज़ाम पोस्टपोन करने के लिए। तो आयोग ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, एग्ज़ाम आपका 27 दिसंबर को ही होगा, तो उसके लिए एकदम रेडी रहें। साथ ही साथ है, जैसे ये हमने अभी तक करंट अफेयर सीरीज़ लाई थी, उसमें बिहार स्पेशल करंट अफेयर नहीं था, बिहार राज्य विशेष करंट अफेयर नहीं था, कम था। तो ये वीडियो पूरा पूरी तरह से केवल बिहार राज्य विशेष करंट अफेयर के लिए है, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। केवल वो टॉपिक कवर किए गए हैं जिनके एग्जाम में आने की संभावना सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो आप इसे पूरा अवश्य देखें, ठीक है। और इसकी जो भी पीडीएफ है इस वीडियो की, ये हमारे देखिए मैक्सिमम लोग क्या हैं कि टेलीग्राम नहीं यूज़ करते हैं, तो उनको पीडीएफ पाने में प्रॉब्लम हो रही है। तो ये पीडीएफ हम अपने डिस्क्रिप्शन में 7 से 8 व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रहे हैं। आप ईमानदारी से किसी एक ग्रुप में क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए, आपको वहाँ पे उस व्हाट्सअप ग्रुप में आपको पीडीएफ मिल जाएगी। सभी ग्रुप में ज्वाइन नहीं होना है, किसी एक ग्रुप में ज्वाइन कीजिए और ताकि मिल जाए। साथ ही जो लोग पहला ग्रुप अगर फुल हो गया है तो वो सेकंड लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन हो, third, fourth and so on. ये मेन मकसद है कि ये पीडीएफ, करंट अफेयर पीडीएफ, हमारे टेस्ट सीरीज़ के पीडीएफ जो भी हैं सभी उस ग्रुप में सेंड कर दिए जाएंगे, जो कि आपके लास्ट टाइम प्रिपरेशन के लिए, रिवीजन के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम शुरू करते हैं। देखिए आज की पहली न्यूज़ है कि देश की पहली किसान रेल का परिचालन किया जा रहा है। ये न्यूज़ क्यों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए ये कहाँ से कहाँ तक चलाई गई है, महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक, ठीक है, देवलाली से दानापुर तक, ठीक है। तो ये इसमें बिहार राज्य के की जगह शामिल है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे लिए। अब किसान ट्रेन होती क्या है, देखिए एक ये चलता फिरता एक कोल्ड स्टोरेज है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जैसे किसानों की जो सब्जियां या फिर फल है, मांस है, ये जो ख़राब होने वाली चीज़ें हैं, ये इसमें स्टोर की जाएंगी और एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाएगा, ठीक है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि महाराष्ट्र के देवलाली से दानापुर तक पहली किसान रेल चलाई गई है। इसी क्रम में यहाँ पे एक चीज़ और जानना ज़रूरी है कि देश की दूसरी किसान रेल भी चलाई जा चुकी है। वो कहाँ चलाई गई है, दक्षिण भारत में। कहाँ से कहाँ तक, न्यू दिल्ली से अमरावती तक, ठीक है, न्यू दिल्ली से अमरावती आंध्र प्रदेश तक। अब ये दूसरी तो है, लेकिन अगर हम दक्षिण भारत के क्रम में देखें तो दक्षिण भारत के क्रम में पहली है, क्योंकि पहली हमारी कहाँ से कहाँ तक चल चुकी है, महाराष्ट्र से देवलाली तक। और दूसरी किसान रेल कहाँ चली है, नई दिल्ली से अमरावती तक, ठीक है, लेकिन वो दक्षिण भारत की पहली ट्रेन है। तो ये दोनों फैक्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक पुस्तक है, क्या नाम है उसका, सियासत में सदस्यता पुस्तक। इसका मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी द्वारा विमोचित किया गया है। तो इसके लेखक कौन है, इसके लेखक हैं बिहार विधानसभा के पूर्व स्पीकर, क्या नाम है उनका, विजय कुमार चौधरी। तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा नाम, विजय कुमार चौधरी। पुस्तक का नाम क्या है, सियासत में सदस्यता। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए, इस बार का जो भागलपुर है ये न्यूज़ में काफ़ी चर्चा में रहा है। इस वीडियो में आप देखेंगे तीन चार पाँच जगह इनका इसका नाम आया हुआ है। तो भागलपुर को एक जगह लिख के पांचों जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं एक ही जगह आप लिख लें तो आपको याद रहेगा कि भागलपुर का नाम कहाँ कहाँ आया है। तो इस न्यूज़ में जो पहली बार आया है तो बिहार के भागलपुर ज़िले में फिल्म सिटी बन रही है। फिल्म सिटी बनाई जा रही है बिहार के भागलपुर ज़िले में। ये क्यों बनाई जा रही है? तो जो अभिनेता हैं सुशांत सिंह राजपूत, जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई है, तो उनके लिए, उनके सम्मान में बिहार के भागलपुर ज़िले में, भागलपुर ज़िले के सुल्तानगंज में ये फिल्म सिटी बनाई जा रही है। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के सम्मान में भागलपुर ज़िले के सुल्तानगंज में बनाई जा रही है। देखिए, थोड़ा ये इंटरेक्टिव सेशन है, लंबा जाएगा, बीच बीच में हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। उम्मीद करेंगे कि अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आठ से दस क्वेश्चन आपसे इस वीडियो में पूछे जाएंगे, सभी के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका भी जो है कंसंट्रेशन बना रहेगा और साथ ही साथ हमें भी लगेगा कि हाँ, हमारे इस सीरीज़ से आपको फ़ायदा हो रहा है और एग्ज़ाम तक आपको चीज़ें याद रहेंगी। नेक्स्ट है, ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्या नाम है इनका? वावेल राम कलावन। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं? क्योंकि इनका संबंध बिहार के गोपालगंज ज़िले से है और ये अभी सेशल्स के नए राष्ट्रपति बने हैं। ठीक है, तो इनका कहाँ से संबंध है? दो चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि सेशल्स के नए राष्ट्रपति का नाम क्या है, दूसरा दूसरा इनका संबंध बिहार से किस ज़िले से है, तो गोपालगंज ज़िले से है। नाम क्या है? वावेल राम कलावन। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, अभी एक स्कीम शुरू की गई है, घर तक फाइबर योजना। इसमें आपसे दो चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि ये कब शुरू की गई है, तो इक्कीस सितंबर 2020 को बिहार में चौदह हज़ार करोड़ रुपए की इस योजना का शुभारंभ किया गया है। इसमें घर तक फाइबर योजना पहुंचाने का लक्ष्य है। ठीक, घर तक फाइबर प्रधानमंत्री जी के द्वारा शुरू किया गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी डेट पूछी जा सकती है और नाम पूछा जा सकता है कि, कि नेट, नेट कनेक्टिविटी से रिलेटेड कौन स्कीम लॉन्च की गई है, तो घर तक फाइबर योजना कब है? इक्कीस सितंबर 2020 को। नेक्स्ट है, इस बार जो है पांच स्मार्ट सिटी चुने गए हैं। शहरों को स्मार्ट बनाने के लिए पांच स्मार्ट शहर चुने गए हैं, उसमें चार बिहार के हैं। क्या क्या नाम है? मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, भागलपुर और पटना। भागलपुर का नाम यहाँ पे भी आया है, तो याद रखिएगा स्मार्ट सिटी में एक शहर कौन सा था? भागलपुर भी था। तो मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, भागलपुर और पटना, ये बिहार के चार शहर चुने गए हैं स्मार्ट सिटी के मिशन के अंतर्गत। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, बिहार देश का पहला राज्य बन गया है क्या करने के क्रम में? महिलाओं के लिए पंचायत में पचास परसेंट आरक्षण देने के लिए और महिलाओं को सरकारी नौकरी में पैंतीस परसेंट आरक्षण देने के लिए। ये देश का पहला राज्य बन गया है जो अन्य किसी राज्य ने अभी तक नहीं किया है। तो पचास परसेंट पंचायत में आरक्षण है और पैंतीस परसेंट महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी में आरक्षण दिया है। ऐसा करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन गया है।
नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का एक राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया है। क्या नाम है इनका? सहज सहजानंद प्रसाद सिंह। सहजानंद प्रसाद सिंह है, इनका भी संबंध बिहार से है। तो ये क्या बनाए गए हैं? इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए गए हैं। ठीक है, नाम याद रखिएगा, सहजानंद प्रसाद सिंह। नेक्स्ट देखते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संजय मिश्रा अभिनेता है। तो स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के लिए, स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के लिए पटना नगर निगम द्वारा किस अभिनेता को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ये संजय मिश्रा है। ठीक है, याद रखिएगा कि संजय मिश्रा अभिनेता को स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के लिए पटना नगर निगम के द्वारा ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है पंकज त्रिपाठी। आप सभी ने इनको देखा होगा मिर्जापुर में, मिर्जापुर जो वेब सीरीज़ आई थी। तो बिहार चुनाव आयोग की ओर से बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के लिए स्टेट आइकन के रूप में अभिनेता का चयन किया गया है। नाम क्या है? पंकज त्रिपाठी। कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि इनका बिहार के किस ज़िले से संबंध है। नहीं है तो गूगल करिए, पता नहीं है तो अगर गूगल करिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए कि पंकज त्रिपाठी का संबंध बिहार के किस ज़िले से है। और ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इन्हें बिहार चुनाव आयोग के द्वारा स्टेट आइकन के रूप में चुना गया था प्रचार प्रसार के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार लोक सेवा आयोग के नए चेयरमैन बनाए गए हैं। इनका नाम क्या है? आर के महाजन। याद रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो बिहार लोक सेवा आयोग के नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? आर के महाजन। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत भारत के सबसे बड़े फ्रोजन सीमेन वीर स्टेशन का उद्घाटन प्रधानमंत्री द्वारा किया गया है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सबसे बड़े फ्रोजन सीमेन वीर स्टेशन का उद्घाटन किया गया है राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत। कहाँ पे किया गया है? पूर्णिया, पूर्णिया में। ठीक है, पूर्णिया में किया गया है प्रधानमंत्री जी के द्वारा। तो सबसे बड़े फ्रोजन सीमेन वीर का स्टेशन कहाँ खुला गया है? पूर्णिया में। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए मुजफ्फरपुर बिहार से संबंधित भाजपा की वरिष्ठ नेता तथा गोवा की पूर्व राज्यपाल, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, क्या नाम है उनका? मृदुला सिंह। मुजफ्फरपुर बिहार की वरिष्ठ भाजपा नेता हैं तथा गोवा की पूर्व राज्यपाल हैं। इनका नाम क्या है? मृदुला सिन्हा। ये पीडीएफ हमारे सभी टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दी जाएगी, जिनको नहीं मिलती है टेलीग्राम से। आज हम पहली बार अपने 8 से 9 व्हाट्सअप ग्रुप बना रहे हैं, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कीजिए और सभी टेस्ट पेपर और सभी जो है पीडीएफ आपको एक सिंगल जगह मिल जाएगी, ताकि आप ईजिली पढ़ लें, किसी का कोई कॉस्ट आपको नहीं देना है। ठीक है, ये लास्ट टाइम क्विक रिवीजन के लिए IAS Hindi की तरफ से आपके लिए है।
देखिए, नवगठित बिहार विधानसभा के अध्यक्ष चुना गया है। किसे चुनाया गया है? विजय कुमार सिन्हा जी को। इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो अभी सत्रहवीं बिहार विधानसभा गठित की गई है, उसका जो है अध्यक्ष कौन बनाया गया है, विधानसभा अध्यक्ष? तो विजय कुमार सिन्हा जी को। नेक्स्ट है, विश्व साक्षरता फाउंडेशन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ये क्या है, देखते हैं इसे। बिहार के बक्सर निवासी हैं वह शिक्षक जिन्हें ऑस्ट्रेलिया स्थित ऑस्ट्रेलिया स्थित विश्व साक्षरता फाउंडेशन में हाल ही में भारत में अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। क्या नाम है इनका? अजीत सिंह। ठीक है, अजीत सिंह है। इन्हें क्या किया गया है? ऑस्ट्रेलिया में जो विश्व साक्षरता फाउंडेशन है उसके द्वारा उनका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ये कहाँ के निवासी हैं? बक्सर के। आपने अभी तक हमारे सभी टेस्ट पेपर जो ऑनलाइन यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, full length test one two three four five solve कर लिया होगा। साथ ही साथ जो है जो हमारी करंट अफेयर सीरीज़ है, नोबेल प्राइज़ पे बना हुआ वीडियो है, सब देख लिया होगा। अगर आप इतना करते हैं, सेंसस, बिहार सेंसस पे भी वीडियो बनाया गया है, पर्यावरण रिपोर्ट पे भी बनाया गया है, सभी हमारे वीडियो सेक्शन में अवेलेबल है, आप उसे एक बार ज़रूर देखें, क्योंकि लास्ट टाइम पे ये सब आपके लिए क्विक रिवीजन है और आपकी एक अच्छी खासी जो है पकड़ बनाएंगे करंट अफेयर सेक्शन में, तो इसे मिस मत कीजिएगा। नेक्स्ट है, देखिए पहली बार हुआ है देश में कि पीएचडी परीक्षा ऑनलाइन की गई है। तो ये किसने कराया है? भारत में पहली बार ऑनलाइन पीएचडी परीक्षा लेकर बिहार के किस विश्वविद्यालय ने एक रिकॉर्ड बनाया है? तो पूर्णिया विश्वविद्यालय बिहार ने। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि अभी ऊपर पूर्णिया का एक जगह नाम आया था, ठीक है, एक्टिव रहिए क्योंकि इस वीडियो में एक्टिव रहेंगे तभी चीज़ें याद रहेंगी। ऊपर अभी पूर्णिया का नाम आया था, आपको कमेंट बॉक्स सेक्शन में बताना है कि वो किस लिए आया था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित बिहार के प्रमुख सचिव। बिहार के प्रमुख सचिव हैं, क्या नाम है? चंचल कुमार। इन्हें लॉकडाउन के दौरान अपने उत्कृष्ट कार्यों के लिए अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। तो क्या नाम है इनका? चंचल कुमार। देखिए, राज्य का पहला बायो बैंक बनाया गया है। राज्य का पहला बायो बैंक बनाया गया है, तो इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? पटना पे। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ पहली होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो सितंबर 2020 में राज्य का पहला बायो बैंक का उद्घाटन हुआ है, कहाँ पे? पटना में। नेक्स्ट है, एक जैविक कॉरिडोर स्कीम चल रही है, उसके अंतर्गत कितने जिले शामिल हैं? तो जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए राज्य में निर्माणाधीन जैविक कॉरिडोर के अंतर्गत कितने जिले शामिल हैं? तेरह। ठीक है, तो ये किस लिए है कराया जा रहा है? जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए। नेक्स्ट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक हेरिटेज सिटी बनाई जा रही है बिहार में। तो वह बिहार का कौन सा शहर है जो हेरिटेज सिटी बनाया जा रहा है? तो वो बोध गया। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हेरिटेज सिटी कहाँ बनाई जा रही है? बोध गया में। नेक्स्ट है, बिहार और झारखंड के सबसे बड़े अगर हम पशु आहार कारखाने को देखें तो हाल ही में कहाँ बनाया जा रहा है, उद्घाटन किया जा रहा है? तो आरा जिले के बिहिया में। ठीक है, सबसे बड़े पशु आहार कारखाने को बनाया जा रहा है आरा जिले के बिहिया में।
नेक्स्ट है, देखिए बिहार राज्य के धनरुआ गांव में जन्मे देश के पहले दृष्टिबाधित आईएएस अधिकारी राजेश सिंह के द्वारा एक किताब लिखी गई है। नाम भी याद रखिए किस कौन है दृष्टिबाधित आईएएस, राजेश सिंह। और इनके द्वारा लिखित पुस्तक क्या है? Putting the eye in IAS, putting the eye in IAS। ठीक है, नाम भी याद रखिएगा, किसके द्वारा लिखी गई है ये भी याद रखिएगा। कहाँ के निवासी हैं? पटना के। नेक्स्ट है मधुबनी। मधुबनी क्यों चर्चा में आया है? देखिए भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत N H fifty two seven A पर कोसी में भारत का सबसे लंबा पुल बनाया जा रहा है। वो कहाँ पे बनाया जा रहा है? मधुबनी में। कौन सी नदी पे बनाया जा रहा है? भारत का सबसे लंबा पुल कोसी नदी पर, कहाँ पे? मधुबनी में। ठीक है, तो इसलिए मधुबनी चर्चा में है। देखिए बिहार सरकार के द्वारा डॉल्फिन दिवस मनाया जा रहा है। तो बिहार सरकार ने डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। कहाँ, कब, कब है? पाँच अक्टूबर को। प्रतिवर्ष अब पाँच अक्टूबर को डॉल्फिन दिवस बिहार सरकार के द्वारा मनाया जाएगा। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहली ट्रांसजेंडर जिनको चुनाव के दौरान पीठासीन पदाधिकारी बनाया गया है। पहली ट्रांसजेंडर जिनको चुनाव के दौरान पीठासीन पदाधिकारी बनाया गया है, तो इनका नाम क्या है? Monika Das. Most most important है, ट्रांसजेंडर हैं जिनको चुनाव के दौरान पीठासीन अधिकारी बना दिया गया है। बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष चुने गए हैं। तो हाल ही में बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष चुना गया है विनोद कुमार सिन्हा जी को। नाम याद रखिएगा, विनोद कुमार सिन्हा जी को। देखिए अनिवार्य सेवानिवृत्ति का आदेश देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? बिहार। लेकिन इसकी कंडीशन क्या है कि उम्र पचास वर्ष या उससे अधिक के अनुपयोगी कर्मचारियों को, यहाँ एक वर्ड लिख दिया गया है अनुपयोगी कर्मचारियों को, उनकी उम्र क्या हो? फिफ्टी प्लस। तो अनुपयोगी कर्मचारियों को अनिवार्य सेवानिवृत्ति देने का आदेश देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो बिहार है। देखिए भागलपुर का फिर से नाम आया हुआ है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इससे पहले दो जगह भागलपुर का नाम आया है, तो कौन-कौन सी जगह पे आया था। ठीक है, भागलपुर का नाम इससे पहले दो जगह आया था, आपको बताना है उन दोनों जगह का नाम आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। नहीं याद है तो फिर से वीडियो, वीडियो रिवाइंड कीजिए, उसे देखिए, फिर कमेंट कीजिए। तो भारत के सबसे लंबे रेल सह सड़क पुल का निर्माण बिहार में कहाँ पर प्रस्तावित है? तो भागलपुर में। देखिए सबसे बड़ा रेल, रेल सह सड़क पुल क्या है? असम का बोगनविल में हो रहा है। ठीक है, बोगनविल से बनाया जा रहा है। और ये इसका जो बिहार में जहाँ पे शुरू होगा तो ये कहाँ पे है? भागलपुर में। ठीक है, तो भारत के सबसे लंबे रेल सह सड़क पुल का निर्माण बिहार में कहाँ पर है? तो ये भागलपुर में। भागलपुर में लिंक करेगा उसको असम के बोगनविल को।
पुल को। देखिए, state business reform action plan 2019 launch किया गया है। तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में state business reform action plan 2019 की ओर से हुई रैंकिंग में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ट्वेंटी सिक्स। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कौन सी रिपोर्ट है ये? ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के द्वारा है state business reform action plan. State business reform action plan कौन सा स्थान मिला है बिहार को? छब्बीसवां। नेक्स्ट देखिएगा, इंस्पायर अवार्ड मानक रजिस्ट्रेशन के फाइनल रिपोर्ट। साइंटिफिक अप्रोच को स्टूडेंट्स में डेवलप करने के लिए एक इंस्पायर अवार्ड मानक रजिस्ट्रेशन चल रहा था, इसकी फाइनल रिपोर्ट आ गई है। इसमें देश भर के द्वारा बच्चों के कराए जा रहे हैं इंस्पायर अवार्ड मानक रजिस्ट्रेशन के फाइनल रिपोर्ट में मुजफ्फरपुर ज़िले को कौन सा स्थान मिला है? तो अगर हम बिहार के क्रम में देखें तो फर्स्ट मिला है इंस्पायर रजिस्ट्रेशन के मामले में, और देश में देखें तो एट्थ नंबर पे है। ठीक है, कौन है? बिहार का मुजफ्फरपुर जिला। अगर हम बिहार के क्रम में देखें तो फर्स्ट पोजीशन पे है, और अगर पूरे देश के रिस्पेक्ट में देखें, देश के ज़िलों के सभी ज़िलों को संबंधित कर दें तो आठवें नंबर पे है। नाम इनका याद कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मानवेंद्र श्रीवास्तव। इन्होंने क्या किया है, इनका संबंध कहाँ से है? सिवान ज़िले से। तो ये क्या किए हैं, स्केटिंग में Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज किया है। स्केटिंग में Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज किया है सिवान ज़िले के मानवेंद्र श्रीवास्तव ने। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, स्टार्ट ऑफ इंडिया रैंकिंग 2019 में लीडर श्रेणी तथा उद्योगों में नवाचार। स्टार्टअप इंडिया रैंकिंग 2019 में लीडर श्रेणी तथा उद्योगों में नवाचार में में बिहार पहले स्थान पर है। ठीक है, तो दो रिपोर्ट थी, एक ये है और दूसरी है इंस्पायर अवार्ड। इंस्पायर अवार्ड में मुजफ्फरपुर प्रथम है और यहाँ पे स्टार्ट ऑफ इंडिया रैंकिंग 2019 में बिहार पहले स्थान पे है। दोनों चीज़ याद रखिएगा। देखिए बिहार में क्या हुआ था, बिहार के बक्सर ज़िले में, बक्सर ज़िले के पर्वतारोही ने कोरोना वायरस के सॉरी कोरोना वॉरियर्स को सम्मान देने के लिए उद्देश्य हिमाचल प्रदेश में स्थित माउंट फ्रेंडशिप की सफलतापूर्वक चढ़ाई की। क्या नाम है इनका? नंदन चौबे। तो नंदन चौबे जी ने क्या किया था कि बिहार, इनका संबंध बिहार के बक्सर ज़िले से है, तो कोरोना वॉरियर्स को सम्मान देने के लिए, जैसा कि आपको सभी को पता है कि देश में कोरोना काल में हमारे जो कोरोना वॉरियर्स हैं उन्होंने बढ़ चढ़ के काफ़ी योगदान दिया, तो उनको सम्मान देने के लिए नंदन चौबे जी ने हिमाचल प्रदेश में स्थित माउंट फ्रेंडशिप की सफलतापूर्वक चढ़ाई की है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए औरंगाबाद जयनगर भारत भारत माला योजना के तहत बनने वाला बिहार का पहला ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे है। कहाँ बन रहा है? औरंगाबाद जयनगर में। ठीक, बिहार के औरंगाबाद जयनगर में भारत माला योजना के तहत बनने वाला बिहार का पहला ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे है। तो इंपॉर्टेंट है, पहला है और ग्रीन फील्ड है, मतलब एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, तो याद रखिए कि कहाँ पे बन रहा है, औरंगाबाद जयनगर में।
एक बार फिर से भागलपुर का नाम आया है। जिनका सेंटर भागलपुर गया है वो काफ़ी बस इसे अपने से ही इंटर रिलेट कर लें कि भागलपुर में क्या क्या इस बार न्यूज़ में है, तो उनको याद रहेगा। आईआईटी भागलपुर ने क्या किया है कि भारत सूचना प्रौद्योगिकी कानून संशोधन इंडेक्स 2020 के तहत बिहार के भागलपुर में स्थापित आईआईटी भागलपुर को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया। आईआईटी भागलपुर को राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का दर्जा दिया गया। तो याद रखिएगा, बिहार का आईआईटी भागलपुर को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया। इनका नाम काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मैथिली भाषा के वरिष्ठ साहित्यकार राजेंद्र झा, जिन्हें श्री राज भी कहा जाता है, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मैथिली भाषा के वरिष्ठ साहित्यकार जिनका हाल ही में निधन हुआ, इनका क्या नाम है? तो Rajendra Jha Shriraj. Most most important है। क्या है? On the point Narendra Modi, ठीक है। एक पुस्तक है, इसका नाम क्या है? On the point, on point Narendra Modi. तो इसके लेखक कौन से हैं? बिहार के सुशील मोदी ने, उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने इसका विमोचन किया था। इसके लेखक कौन हैं? इसके लेखक हैं Sultan Alimuddin. Most most important है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी के ऊपर किताब लिखी गई है और बिहार के व्यक्ति ने लिखा है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सुल्तान अलीमुद्दीन। ये हमने पिछले वीडियो में भी कवर किया था, लेकिन अब हम एक सिंगल वीडियो बना रहे हैं तो इसमें हम आपको कवर करना चाहेंगे कि मरणोपरांत वर्ष 2020 के पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किए गए हैं। तो बिहार के राजनेता जिन्हें मरणो मरणोपरांत वर्ष 2020 के पद्म विभूषण सम्मान सम्मानित किया गया, क्या नाम है? George Fernandes. Most most important है। इस वीडियो में सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें ही कवर कराई गई हैं ताकि कम समय में आप सभी चीज़ें रिवाइज़ कर सकें। इसको भी पीछे वीडियो में कवर करा दिया गया था कि बिहार में पहली बार दो उप मुख्यमंत्री बन रहे हैं। एक है रेणु देवी, दूसरे हैं तारकिशोर प्रसाद। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में रेणु देवी किस विधानसभा क्षेत्र से संबंधित हैं। तारकिशोर प्रसाद का तो यहाँ मेंशन किया गया है कटिहार, आपको कम रेणु देवी का बताना है क्योंकि पिछले वीडियो में ये बताया गया था। नहीं है तो गूगल कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। देखिए अभी बाघ रिपोर्ट आई थी तो उस रिपोर्ट के अनुसार बिहार में बाघों की कुल कुल संख्या कितनी है? थर्टी वन, थर्टी वन बाघ बिहार में पाए जाते हैं। बिहार का पहला महिला डाकघर बनाया गया है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ पहली होती है इंपॉर्टेंट हो जाती है। और महिला डाकघर है, केवल महिलाएं काम करती हैं यहाँ पे। तो ये क्या है? पटना बिहार में। देखिए गजराज काफ़ी चर्चा में रहा है। ये क्या है? डीजल रेल इंजन है गजराज, और भारत में सर्वाधिक शक्तिशाली 6000 हॉर्स पावर वाले डीजल रेल इंजन है। क्या नाम है इसका? गजराज। इसका निर्माण कहाँ हो रहा है? सारण बिहार में। तो आपसे पूछा जा सकता है गजराज क्या है, तीन चार चीज़ें दे दी जाएंगी, तो आपको याद रखना है कि डीजल रेल इंजन है जो कि काफ़ी हॉर्स पावर वाला है, 6000 हॉर्स पावर का है, काफ़ी होता है।
ये तो आप सभी को पता चल चुका होगा अब तक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जीआई टैग मिला है किसे? सिलाव ख्वाजा को। तो बिहार की वह पहली मिठाई है जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है। नाम क्या है? सिलाव ख्वाजा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जीआई टैग किसके द्वारा दिया जाता है, ठीक है। कमेंट बॉक्स ज़रूर मेंशन करें। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है बिहार का पहला सामुदायिक पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है, सामुदायिक पक्षी अभ्यारण्य बनाया गया है। तो ये कहाँ बनाया गया है? कटिहार में। पहला है सामुदायिक पक्षी अभ्यारण्य। Jitan Ram Manjhi most most important है। ये क्यों बनाए गए हैं? तो ये प्रोटेम स्पीकर, यहाँ मिस प्रिंट हो गया है, प्रोटेम है, प्रोटेम स्पीकर बनाए गए हैं सत्रहवीं विधानसभा के। तो क्या नाम है इनका? जीतन राम मांझी। जीतन राम मांझी क्या बनाए गए हैं? सत्रहवीं बिहार विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर बनाए गए हैं। नेक्स्ट है बिहार की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री, हमने देख लिया था, क्या नाम है? रेणु देवी। कौन से विधानसभा क्षेत्र से है? बेतिया से। बांका इस बार काफ़ी चर्चा में है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्यों इंपॉर्टेंट है? कि भगवान बुद्ध से संबंधित प्राचीन भवनों के अवशेष मिले हैं। भगवान बुद्ध से संबंधित प्राचीन भवनों के अवशेष मिले हैं, कहाँ मिले हैं? बांका में। बिहार राज्य निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त हुए हैं। बिहार राज्य निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त हैं, क्या नाम है इनका? दीपक प्रसाद, नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट है बिहार के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन थे इस बार के? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या नाम है इनका? H R C Niwas. H R C Niwas, H R C Niwas हैं। ये क्या हैं? बिहार के मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं। नेक्स्ट है बिहार कृषि विश्वविद्यालय संभोर भागलपुर, फिर से भागलपुर का नाम आया है। तो सूचना एवं तकनीक के माध्यम से ग्रामीण युवाओं और महिलाओं को तकनीकी हस्तांतरण और क्षमता संवर्धन के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड दिया गया है। किस लिए दिया जाता है? ग्रामीण महिलाओं और महिला ग्रामीण युवाओं युवाओं और महिलाओं को तकनीकी हस्तांतरण और क्षमता संवर्धन के लिए, पोटेंशियल डेवलपमेंट के लिए टेक्निकल फील्ड के द्वारा स्कॉच गोल्ड अवार्ड दिया गया है। तो ये किसे मिला है बिहार के? तो बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर को। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर को यह अवार्ड दिया गया है, स्कॉच गोल्ड अवार्ड, याद रखिएगा। देखिए एक मूवी है द स्कॉटलैंड फिल्म, इसका संबंध है, इससे संबंधित है मनीष वात्सल्य। तो सिनेमा जगत के सबसे प्रतिष्ठित ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेटेड, ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेटेड हुई है कौन? द स्कॉटलैंड फिल्म के लिए चयनित बिहार के पहले फिल्मकार हैं। बिहार के पहले फिल्मकार हैं तो नाम भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, पहले हैं तो क्या नाम है? मनीष वात्सल्य। तो आपको तीन चीज़ें याद रखनी है, द स्कॉटलैंड और इनका नाम मनीष वात्सल्य और ये बिहार के पहले फिल्मकार हैं। तीनों तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए देश में भी एक पहले हैप्पीनेस इंडेक्स 2020 की रिपोर्ट आई थी, जिसमें पिछले दिनों जारी देश के पहले हैप्पीनेस इंडेक्स में बिहार की रैंक मिली है ट्वेंटी फिफ्थ। याद रखिएगा हैप्पीनेस इंडेक्स में बिहार की कौन सी रैंक है? Twenty fifth. आपको कमेंट बॉक्स में बनाता बताना है कि फर्स्ट पोजीशन पे कौन है हैप्पीनेस इंडेक्स में, देश की हैप्पीनेस इंडेक्स में।
राज्य सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान N I E L I T के डिजिटल प्रशिक्षण और कौशल केंद्र में रविशंकर प्रसाद ने राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान के डिजिटल प्रशिक्षण और कौशल केंद्र का शिलान्यास किया है बिहार में। ये कहाँ पे किया गया है? मुजफ्फरपुर में। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि अभी चार जिले थे बिहार के जो स्मार्ट सिटी के तौर पे चयनित किए गए हैं, उनके नाम क्या हैं। एक तो मुजफ्फरपुर है, बाकी तीन के आपको कमेंट बॉक्स में नाम बताने हैं। देखिए क्या हुआ है कि हर बिहार की एक स्कीम है, हर घर नल का जल निश्चय योजना है, निश्चय योजना का एक प्रस्तुतिकरण है। तो इसमें क्या किया है, क्या है इसको जो है प्रेजेंटेशन किया गया है इसका जी ट्वेंटी सम्मेलन में। तो बिहार के लिए और भारत के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कि एक स्कीम का प्रमोशन किया गया है, प्रस्तुतिकरण किया गया है, प्रेजेंटेशन दिया गया है जी ट्वेंटी सम्मेलन में। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी स्कीम है जिसका जो है जी ट्वेंटी में प्रस्तुतिकरण किया गया है, तो हर घर हर घर नल का जल निश्चय योजना, ठीक है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि वर्ल्ड लेवल पे इसका डिमॉन्स्ट्रेशन किया गया है। ये हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया है, लेकिन एक बार फिर से देख लेते हैं। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 की रिपोर्ट आई है जिसमें गंगा किनारे बसे, अगर हम गंगा किनारे की बात करें देश के उनतीस शहरों की सूची में बिहार के मुंगेर को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है स्वच्छता के मामले में। दूसरा है स्वच्छता सर्वेक्षण में बड़े राज्यों की श्रेणी में बिहार का स्थान कौन सा है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बारहवां है। फिर स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में 10 लाख से कम आबादी वाले, 10 लाख से कम आबादी वाले देश का सबसे गंदा शहर कौन सा है, तो गया। तो तीन नाम याद रखिएगा, मुंगेर, बारहवां और गया, तीन चीज़ें याद रखिएगा। अर्चना सोरंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र प्रमुख द्वारा, जलवायु परिवर्तन से संबंधित है तो इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र का नाम जुड़ गया है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं ये। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र प्रमुख द्वारा नए सलाहकार समूह के लिए नामित रांची झारखंड की कार्यकर्ता हैं, क्या नाम है इनका, अर्चना सोरंग। अर्चना सोरंग का नाम रट लीजिए एकदम से, एग्जाम में आना लगभग तय है। देखिए पीएम केयर्स फंड के द्वारा कोरोना काल में जो है पैसा इकट्ठा किए गए थे, उससे बिहार में दो पाँच सौ बेड वाले हॉस्पिटल बनाए गए हैं। तो ये कहाँ कहाँ बनाए गए हैं, पटा, पटना और मुजफ्फरपुर में, ठीक है, याद रखिएगा। बिहार का पहला ऑनलाइन बाजार खोलने वाले महिला समूह, देखिए फिर से आया है भागलपुर का नाम। भागलपुर जिले में बिहार का पहला ऑनलाइन बाजार खोलने वाले महिला समूह का नाम क्या है, जीविका। जीविका ने क्या किया है कि पहला ऑनलाइन बाजार खोला है, कहाँ पे, भागलपुर में। ये महिलाओं के द्वारा संचालित किया जाता है जीविका प्रोग्राम। तो भागलपुर जिले में बिहार का पहला ऑनलाइन बाजार खोला गया है। बिहार में दूसरा चिड़ियाघर खोला गया है, तो ये कहाँ खोला गया है, अररिया में। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि पहला कहाँ खोला गया। नहीं पता है तो गूगल करिए, जो चीज़ आप ढूंढेंगे सर्च करेंगे वो आपको हमेशा याद रहेगी। एग्ज़ाम पास में है तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आपके लिए। तो बिहार में दूसरा चिड़ियाघर कहाँ खोला गया है, अररिया में।
सुरक्षित मातृत्व आश्वासन योजना सुमन इस बार का इस बार काफ़ी चर्चा में रही है। तो इसका नाम भी पूछा जा सकता है कि सुमन का पूरा नाम क्या है, तो सुरक्षित मातृत्व आश्वासन योजना है और साथ ही साथ निःशुल्क निःशुल्क राष्ट्रीय डायलिसिस कार्यक्रम, ये दो कार्यक्रम बिहार सरकार द्वारा शुरू किए गए हैं। तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में राज्य में मातृ मृत्यु अनुपात में कमी लाने हेतु, मातृ माता माताओं की जो मृत्यु हो जाती है जन्म के समय बच्चों के, तो उसमें उसके अनुपात में कमी लाने हेतु सुमन योजना शुरू की गई है और साथ ही साथ निःशुल्क राष्ट्रीय डायलिसिस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। दो स्कीम्स शुरू की गई हैं इस बार वित्तीय वर्ष 2020-21 में। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि शिशु मृत्यु दर कितनी है। तो अगर हम बिहार में शिशु मृत्यु दर देखें प्रति हज़ार में, तो अब 60 से घटकर 35 हो गई है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जबकि अगर हम राष्ट्रीय औसत देखें तो राष्ट्रीय औसत शिशु मृत्यु दर का 33 है। तो बिहार की अच्छी पोजीशन है, सॉरी ख़राब है, सॉरी सॉरी। तो शिशु मृत्यु दर अगर हम देखें तो शिशु मृत्यु दर 1000 जन्म पर 60 से घटकर 35 हो गई है और राष्ट्रीय औसत कितना है, 33। बिहार में राज्य मृत्यु मातृत्व मृत्यु दर वर्ष 2005 में 312 थी, जो 2017 में घटकर 165 हो गई है। तो इसमें इंप्रूवमेंट हुआ है, याद रखिएगा। राज्य मातृत्व मृत्यु दर जो माताओं के संबंध में है तो ये 312 पहले थी, जो 2017 में घटकर कितनी हो गई है, 165। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये न्यूज़। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है पंद्रहवीं वित्त आयोग की अनुशंसा। पहले तो इसके अध्यक्ष का नाम पूछा जाएगा आपसे, तो ये क्या है, N K Singh. Fifteenth finance commission के जो अध्यक्ष हैं इनका नाम क्या है, एन के सिंह। दूसरा क्या है कि इन्होंने केंद्रीय करों में जो बिहार की हिस्सेदारी है उसे ten point zero six one प्रतिशत निर्धारित कर दी है। ये भी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका। तो चौदहवें वित्त आयोग की तुलना में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, zero point three nine six. आपके लिए दो डेटा इंपॉर्टेंट है, zero point zero six one और साथ ही साथ परसेंट, साथ ही साथ एन के सिंह। ये दो नाम आपके लिए ज़रूरी है। जहाँ भी आप पंद्रहवें वित्त आयोग देखेंगे यही दो चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी एग्जाम में। कृषि क्षेत्र में जो है कृषि विश्वविद्यालयों और छात्रों का जो है रुझान बढ़ाने के लिए प्रतिभा स्टाइपेंड योजना शुरू की गई है। तो राज्य के कृषि विश्वविद्यालयों में अनुसंधान प्रोत्साहन ग्रांट एवं कृषि छात्रों को सम्मानित करने के लिए प्रतिभा स्टाइपेंड योजना शुरू की गई है। तो आपसे दोनों चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि कृषि विश्वविद्यालय में अनुसंधान प्रोत्साहित करने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है, दूसरा प्रतिभा स्टाइपेंड योजना क्या होती है। दोनों तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। देखिए इस बार जल जीवन हरियाली अभियान की शुरुआत की गई है। जल जीवन हरियाली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। क्यों रहा है? क्योंकि 24,500 करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किया जा रहा है जलवायु परिवर्तन से निपटने हेतु। तो बहुत बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट किया जा रहा है पहली बार बिहार सरकार के द्वारा। तो जलवायु परिवर्तन से निपटने हेतु 24,500 करोड़ रुपए के व्यय से जल जीवन हरियाली अभियान की शुरुआत करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन गया है। पहला बन गया है, इन्वायरमेंट के रेस्पेक्ट में काम कर रहा है। तो ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम हो गई है। आपसे डेटा पूछा जा सकता है, नहीं तो ये जल स्कीम का नाम पूछा जा सकता है।
विकास दर की अगर हम बात करें तो बिहार पिछले तीन वर्षों से लगातार राष्ट्रीय विकास दर से ज़्यादा विकास दर हासिल करते हुए स्थिर मूल्यों पर 10.53% की विकास दर है, जबकि वर्तमान मूल्यों पर 15.01% की विकास दर हासिल किया है। दोनों डेटा मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर स्थिर मूल्य पे पूछा जाता है तो 10.53 है और वर्तमान मूल्यों पर पूछा जाता है तो 15.01% की विकास दर दर्ज की है। पिछले तीन वर्षों में ये डबल डिजिट में पहुंचने वाला देश का पहला राज्य है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी का क्या योगदान है बिहार में। हर बार एक क्वेश्चन आता ही है इससे कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी में क्या क्षेत्रों का हिस्सा क्या है बिहार में। तो अगर हम प्राइमरी देखें तो 21.30% है, सेकेंडरी देखें 19.70% है और टर्शरी देखें तो 59% है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? सेवा क्षेत्र का है 59% टर्शरी सेक्टर का। मोस्ट रट डालिए इसको, परसेंट भी पूछा जा सकता है और ये भी पूछा जा सकता है किसका है, तो आपको याद होना चाहिए प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी में। साथ ही साथ अगर हम राष्ट्रीय आय की बात करें तो प्रति व्यक्ति अगर हम राष्ट्रीय आय देखें तो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस है, ठीक है। स्थिर मूल्यों पर कितनी है? तैंतीस हज़ार छः सौ उनतीस। तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है डेटा, याद रखिएगा। एक स्कीम शुरू की गई है, एक पृथ्वी एक घर। तो पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग की ओर से किस शैक्षणिक कार्यक्रम के आयोजन के तहत बिहार के सरकारी विश्वविद्यालय विद्यालयों में एक से आठ कक्षा वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए को जोड़ा जाएगा और किस लिए जोड़ा जाएगा, क्या नाम है इस स्कीम का? एक पृथ्वी एक घर। तो एक तो इसका नाम पूछा जा सकता है, दूसरा किस आयु वर्ग के छात्रों के लिए है, कक्षा वर्ग के छात्रों के लिए, तो एक से आठ वर्ग के छात्र छात्रों के लिए, क्लास एक से वन से एट तक के लिए है। और नाम क्या है? एक पृथ्वी एक घर, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा शुरू किया गया। जल जीवन हरियाली अभियान है। हाल ही में आयोजित किए गए संयुक्त राष्ट्र की उच्च स्तरीय राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बिहार सरकार द्वारा चलाई जा रही जल जीवन हरियाली के लिए नीतीश कुमार को सम्मान दिया गया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र का नाम जुड़ गया है, साथ ही साथ बिहार की स्कीम है जल जीवन हरियाली अभियान और नीतीश कुमार जी को सम्मानित किया गया है। तो ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपसे पूछी जाएगी। क्या नाम है? जल जीवन हरियाली अभियान। बाढ़ प्रबंधन के लिए अत्याधुनिक data centre most most important है। जैसे कि बिहार हर बार बाढ़ बाढ़ प्रभावित रहता है, तो उसके लिए एक अत्याधुनिक डेटा सेंटर बनाया जा रहा है, डाटा सेंटर। तो ये कहाँ बनाया जा रहा है? तो पटना में, ठीक है, याद रखिएगा। मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना के क्रियान्वयन की रैंकिंग, मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना के अकॉर्डिंग जो है कौन सा जिला कैसा कार्य कर रहा है उसकी एक रैंकिंग बनाई गई है। इस रैंकिंग में अगर हम देखें तो बिहार का जहानाबाद जिला टॉप पे है, ठीक है। तो जहानाबाद याद रखिएगा किस लिए टॉप पे है, मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना के क्रियान्वयन के लिए।
मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था कि बिहार के बेगूसराय में स्थित कांवर झील, कांवर ताल झील जिसे कहते हैं, जिसे हाल ही में बिहार की पहली रामसर साइट घोषित किया गया है। तो ये किस नदी पर बनी हुई है गोखुर झील है? तो गंडक नदी पे। गंडक नदी कांवर झील, गंडक नदी नदी कांवर झील बिहार की पहली रामसर साइट है। देखिए, केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान जी का निधन हो गया है। इनका संबंध बिहार के किस जिले से है? तो खगड़िया बिहार से। तो रामविलास पासवान जी का संबंध किससे है? खगड़िया बिहार से। State of young child in India report आई है। तो हाल ही में जारी state of young India in India की यंग चाइल्ड इन्वायरमेंट इंडेक्स में बिहार की कौन सी रैंक आई है? Twenty third. Most most important याद रखिएगा। ठीक है, चाइल्ड इन्वायरमेंट इंडेक्स में बिहार की कौन सी रैंक है? Twenty third. नेक्स्ट है बिहार में बेरोजगारी दर। Centre for monitoring Indian economy C M I E द्वारा एक आंकड़ा जारी किया गया है, जिसके अनुसार बिहार बिहार में बेरोजगारी दर कितनी है? Eleven point nine percent. Most most important है, रट लीजिए, इलेवन पॉइंट नाइन परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अगर हम बिहार में बजट का आवंटन देखें तो इस बार सबसे ज़्यादा आवंटन किस किस क्षेत्र में हुआ है? तो प्राथमिक शिक्षा पर। शिक्षा पर आपका बजट का आवंटन सबसे ज़्यादा हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं। अगर हम देखें कि पैसा आता कहाँ से है, जो इस बार बजट में पैसा आया हुआ है, तो केंद्रीय करों में जो राज्यों का अंश होता है उसी के अकॉर्डिंग बिहार में पैसा आया हुआ है सबसे ज़्यादा। और अगर हम देखें कि खर्च कहाँ होता है तो सबसे ज़्यादा खर्च सामाजिक सेवाओं पे होता है बिहार में। ठीक है, तो ये वीडियो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। उम्मीद है आप सभी को पसंद आया होगा। इसमें एक साल का पूरा करंट अफेयर डाल दिया गया है। कुछ चीज़ें छूट गई हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है बिहार राज्य विशेष में। और वीडियो अगर पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर कीजिए। और इसकी पीडीएफ हमारे जो है टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दी जाएगी। साथ ही साथ आठ से नौ व्हाट्सअप ग्रुप बनाए जा दिए जा रहे हैं। आपको जो भी लिंक मिल रहा है उस पर क्लिक करिए, ज्वाइन कीजिए। सभी टेस्ट पेपर IAS Hindi के और ये पीडीएफ आपको वहीं पे फ्री में प्रोवाइड करा दी जाएगी। ठीक है, thank you friends, keep watching, keep sharing.